नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि वीडियो शेयर करने से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, जो कि आपके लिए लेके आए हैं राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के तरफ से, आर सी एफ एल की एल की तरफ से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जी। कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल हो सकता है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, प्रॉपर वे में आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे, क्योंकि मेन मेन क्योंकि इंफॉर्मेशन मेन में यहाँ पर भी बताऊंगा, डिटेल में आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन में भी बता देंगे। इसमें राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड यानी कि आर सी एफ एल में केमिकल ऑपरेटर ट्रेनिंग की और junior fire man grade second की पोस्टें हैं, जिसमें एडवर्टाइज नंबर ये देख सकते हो। इसमें टोटल में एक सौ सैंतीस पोस्टें हैं और इसमें बाईस हज़ार से लेकर साठ हज़ार तक पे स्केल आपका रहने वाला है और पी एस यू ये प्राइवेट सेक्टर की आपकी ये जॉब रहने वाली है। इसमें फी-, फीस स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। General OBC economic weaker section की सात सौ रुपये फीस है। S C S T physical handicapped और एक्स सर्विसमैन की कोई भी फीस नहीं है। अप्लाई होने चौदह मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं और अट्ठाईस मार्च इसकी लास्ट डेट है। अट्ठाईस मार्च शाम के पाँच बजे तक आप अप्लाई कर पाओगे। एज लिमिट की बात कर लें तो एज लिमिट देख सकते हो उनतीस साल मांगी हुई है एक मार्च तक। एक मार्च तक आपकी एज उनतीस साल मैक्सिमम होनी चाहिए, ठीक है जी। और ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग की जो पोस्ट है, केमिकल ट्रेनिंग की पोस्ट है, एक सौ तैंतीस पोस्टें हैं। जनरल की चालीस हैं, एससी की पंद्रह है, ओबीसी की बावन पोस्टें हैं जी, ठीक है। और इसी के साथ ओबीसी की बावन पोस्टें हैं, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की दस हैं, पीडब्ल्यूडी की पाँच हैं, ठीक है। ये टोटल में एक सौ तैंतीस पोस्टें आपको देखने को मिल जाएंगी। इसमें बैचलर इंजीनियरिंग, बैचलर साइंस या फिर आपका डिप्लोमा केमिस्ट्री में या फिर आपका एनसीवीटी आपकी मांगी हुई है, ये जरूर ये भी केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री ऑपरेटर में मांगी, केमिकल ऑपरेटिंग में मांगी हुई है। डिप्लोमा आपका केमिस्ट्री में मांगा हुआ है, ठीक है। ये तो होगी ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग की पोस्ट। और उसके बाद जूनियर फायरमैन की पोस्ट की बात करें, चार पोस्टें हैं। एस सी एस टी की एक एक पोस्ट है, ओबीसी की दो पोस्ट है। इसमें फायर सर्टिफिकेट मांगा है फायरमैन का और छः महीने का आपका एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, ठीक है। और बात कर लेते हैं आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ केमिकल ऑपरेटर का ही आपका टेस्ट, ट्रेड टेस्ट होगा और दूसरी ट्रेड का नहीं। फिजिकल टेस्ट होगा सिर्फ फायरमैन का होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल दोनों ट्रेड्स का रहने वाला है, ठीक है। इसमें आपको ड्यूरेशन मिलेगी, नब्बे मिनट मिलेंगे, नाइन्टी मिनट मिलेंगे और सौ क्वेश्चन मिलेंगे। और पचास क्वेश्चन आपके कोर्स के होंगे और पचास क्वेश्चन आपके general English, quantitative aptitude math, general reasoning, general knowledge, general awareness के आपके रहने वाले हैं। और यहाँ पर आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है, ठीक है जी। और उसके बाद नेक्स्ट बात कर रहे हैं अप्लाई कैसे करना है। अब चलते हैं इस मैटर पर। ये आपको ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप देख सकते हो। राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड की तरफ से है ये पोस्ट, ठीक है जी। यहाँ पर आप कॉन्टैक्टस में आकर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हो तो कॉन्टैक्टस में कॉन्टैक्ट पर क्लिक करके कॉन्टैक्ट खोलकर यहाँ पर यहाँ पर इनकी ऑफिशियली नंबर्स पर भी कंसर्न कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट, अप्लाई करने के लिए कौन कौन सी पोस्टें हैं, कौन कौन अप्लाई करेगा। ये तो आपको एडवर्टाइज, यहाँ पर एडवर्टाइज ऑप्शन मिल गया है और यहाँ पर ही आपको अप्लाई अप्लाई करने का ऑप्शन भी मिल गया है। अगर आप पीडब्ल्यू से हो, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट बनाने के लिए ये फॉर्मेट, ओबीसी फॉर्मेट और एससी एसटी का फॉर्मेट भी मिल गया है। इनकम एंड असेसमेंट स्टेटमेंट का भी आपको यहाँ पर परफॉर्मा देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन देख सकते हो, चौदह मार्च से स्टार्टअप हो चुके हैं, ठीक है जी। ये जरूर ध्यान दीजिएगा, चौदह मार्च से स्टार्टअप फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि कल से फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट हो चुके हैं। अठारह अट्ठाईस मार्च लास्ट डेट है इसकी, शाम के पाँच बजे तक, सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन, यानी कि तेरह दिन और लेफ्ट आपके रह गए। अब बात कर लेते हैं कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल हो सकता है। ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग के लिए ये देख सकते हो, इसमें आपको ऑपरेटर ट्रेनिंग का जो कि बाईस हज़ार से साठ हज़ार का पे स्केल रहने वाला है, ठीक है। और आपको इसी के रिगार्डिंग ही आपका जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो आपको बता चुका हूँ। जाए उसके बाद जूनियर फायर की आपको यहाँ पर अठारह हज़ार से बयालीस हज़ार पे स्केल रहने वाली है, ठीक है, इसमें भी आपको बता चुके हैं, ठीक है जी। और उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो ये अलग-अलग की अलग-अलग क्वालिफिकेशन है, वो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हो, ठीक है। बाकी मेन जो है, मेन मैं आप वीडियो जो जिस, जिस पर डिस्कशन कर रहे हैं वो ये एडवर्टाइज हैं दो, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट्स इन्होंने बता रखी है अभी बारह से लेकर जो बारह, ये बारह से रिलीज हो चुकी है और ये चौदह तारीख को हुई है और अट्ठाईस मार्च तक आप अप्लाई कर पाओगे। अब बात करते हैं डिटेल नोटिफिकेशन की। डिटेल एडवर्टाइज जो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अपन न्यू टैब में खोल लेते हैं ताकि अपने को प्रॉब्लम ना आए कोई, ठीक है जी। ये आपको पूरी कंप्लीट नोटिफिकेशन मिलेगी, हर एक कह लें ये जो आप सारी डिटेल्स देखी हैं, इन सभी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन पूरी मिलेगी। ठीक है, अब बात करते हैं ये नोटिफिकेशन जब तक खुलता है अप्लाई करने के बारे में। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो अप्लाई न्यू पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपको अप्लाई करने का भी लिंक ओपन हो, हो जाएगा। ठीक है, ये देख सकते हो अप्लाई का। पहले अप्लाई का डिस्कशन कर लेते हैं जब तक अपनी पीडीएफ ओपन हो जाती है। राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड की तरफ से ये मुंबई की ब्रांच है जी। ये इसमें आपको ये पोर्टल देखने को मिलेगा। इसमें मेन बात करें, अगर आप डिस्कशन करना चाहते हो या कोई क्वेरी करना चाहते हो तो आपने सिंपली हेल्प पर क्लिक करना है। हेल्प पर आपके ये नंबर आपको यहाँ पर शो कर जाएगा, क्योंकि कई बार नेटवर्क स्लो हो जाता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब वो कई बार आप जब डिस्कशन करते हैं उस टाइम स्लो भी हो जाता है। और उसके बाद नेक्स्ट आपने अप्लाई करना है तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। हेल्प लेने के लिए ये नंबर आपको इसमें मिल जाएगा हेल्प में, और रजिस्ट्रेशन करना है तो यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है तो आपको रजिस्ट्रेशन करने का पोर्टल भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं, ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन खुल गया, ये देख सकते हो। इसमें आपने प्रॉपर वे में यहाँ पर नेम, लास्ट नेम और अपनी मेल आईडी डालकर रजिस्ट्रेशन करना है। आगे डॉक्यूमेंट मांगेगा, सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपने प्रोवाइड करवा देने हैं। ठीक है, उसके बाद फीस स्ट्रक्चर जो आके आपको सात सौ रुपये मैंने बता ही दिया है। ठीक है, जो कि कैंडिडेट्स की fees structure general OBC economic weaker section की सात सौ रुपये फीस रहने वाली है। ठीक है, आपको हेल्पलाइन नंबर भी बताएंगे। उसके पहले आप डिस्कशन कर लेते हैं कौन सी पोस्ट के बारे में आप बात कर रहे हैं, जो कि केमिकल ट्रेनिंग की बात कर रहे थे। इसमें टोटल 133 पोस्ट है, जनरल की 40, एससी की पाँच पंद्रह पोस्ट है, और <clears throat> इसमें बैकलॉग वाले भी अप्लाई कर सकते हो। ये देख सकते हो पाँच एससी के भी बैकलॉग वाले भी हैं। एसटी के सोलह पोस्टें हैं, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की बावन पोस्टें हैं, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की दस हैं, पीडब्ल्यूडी की पाँच पोस्टें हैं। इसमें आपका फुल टाइम रेगुलरली केमिस्ट्री में डिग्री होनी चाहिए, ठीक है जी, और या फिर आपका डिप्लोमा आपका तीन साल का बीएससी डिग्री होनी चाहिए, और वो भी आपकी केमिस्ट्री में होनी कंपलसरी है। ये आप पूरे का पूरा नोट डाउन कर सकते हो। इसमें पे स्केल की बात कर लेते हैं तो आपका बाईस हज़ार से साठ हज़ार पे स्केल रहने वाला है, और एससी कास्ट और जनरल और बाकी सभी कास्ट के लिए पचपन परसेंट डिग्री में होने कंपलसरी है। एससी कास्ट के लिए पचास परसेंट होने बहुत कंपलसरी हैं। और एज भी आपको ये सबकी दिखेगी, एक मार्च तक उनतीस साल इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जनरल की फी एज होनी चाहिए। एस सी एस टी के लिए चौंतीस साल, ओबीसी के लिए बत्तीस साल, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट और जनरल कैंडिडेट के लिए उनतालीस साल एज और P W D S C S T candidate के लिए चौवालीस साल और P W D O B C candidate के लिए बयालीस साल होनी कंपलसरी है, ये ज़रूर ध्यान दे लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद सेकंड में अगर आपके पास डिग्री नहीं है तो आपके पास डिप्लोमा केमिकल में होना कंपलसरी है, इंजीनियरिंग केमिकल में हो या टेक्नोलॉजी आपकी केमिकल में होनी कंपलसरी है, तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो पाओगे। इसमें भी परसेंटेज सेम सेम है करीबन, ठीक है जी, और एज स्ट्रक्चर भी सेम है। और या फिर आपका चार साल की आपका डिप्लोमा केमिकल में होना कंपलसरी है, यानी कि केमिकल में ही आपकी डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है, वो भी आपकी सेम क्वालिफिकेशन है जी, पचपन परसेंट से पास आउट होनी चाहिए, ठीक है। और ये ज़रूर चीज़ें नोट डाउन कर लीजिएगा, कौन सी क्वालिफिकेशन है उसके सामने आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आप बात कर लेते हैं, आपकी एज लिमिट भी करीबन करीबन सेम है। और इसी के साथ इन्होंने एक ये ज़रूर मेंशन किया हुआ है जो कि मेन इम्पोर्टेंट थिंग होती है ये वाली, क्योंकि मैं हाईलाइट तो कर रहा हूँ आपको ताकि पता लग जाए। इसमें कहा है जी candidate possessed two year work experienced fertilizer chemical industry में, यानी कि पेस्टिसाइड या एग्रोकेमिकल या क्लोरोकाली और या फिर ऑर्गेनिक केमिकल मैन्युफैक्चरिंग में, या फिर आपका बैच प्रोसेस में परफॉर्मिंग आपकी होनी कंपलसरी है। दो साल का अगर आपका एक्सपीरियंस होगा तो प्रेफरेंस आपको मिलेगी। केमिकल वालों के लिए है जी ये। अगर आपके पास दो साल का केमिकल इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। बीस हज़ार से साठ हज़ार का पे स्केल है, पे स्केल भी बहुत बड़ा है, यानी कि जिसके पास एक्सपीरियंस होगा ऑब्वियसली बात है भी पे स्केल उसका ही ज़्यादा होगा, ठीक है, ये जरूर ध्यान दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट बात करें जूनियर फायरमैन के लिए, ठीक है जी। जूनियर फायरमैन की बात करें तो अठारह हज़ार से लेकर बयालीस हज़ार पे स्केल, चार पोस्टें हैं। जनरल के लिए कोई भी को पोस्ट नहीं है, कोई भी कैंडिडेट जनरल में अप्लाई ना करे। एस सी एस टी के लिए एक एक पोस्ट है, नॉन ओ बी सी के लिए दो पोस्टें हैं, इसमें एक बैकलॉग वाला भी चल जाएगा। इसमें आपका स्टेट फायर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, यानी कि एस एफ टी सी। हाँ, एक छोटी सी प्रॉब्लम कई दिनों में मेरे को देखने को मिली है, जो कि कैंडिडेट क्या होता है पोस्ट की पूरी डिटेल नहीं देखते भी डिटेल मिली है आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिल गया है। हाँ, जो मिस्टेक रह जाती है, कई बार मिस्टेक हो जाती है, सभी से होती है, क्योंकि मिस्टेक आप चाहते हैं भी ये चीज़ बोलें, कई बार वो गलती से बाय मिस्टेक छूट भी जाती है। जैसे एस एफ टी सी का ये शॉर्ट फॉर्म मिला है, मैंने एस एफ टी सी बोल दिया, फुल फॉर्म नहीं बोला, वीडियो ज़्यादा लेंथ ही ना हो जाए इस कारण, तो वो कैंडिडेट इसी को कमेंट करते हैं बार बार, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप ये चीज़ मत देखिएगा। हाँ, कोई चीज़ छूट जाती है उसको कमेंट हाईलाइट कर जरूर कर दीजिए भी S F T full form ये है, ठीक है जी, जैसे कोई भी फुल फॉर्म रह जाती है तो उसको हाईलाइट कमेंट में ज़रूर कर दीजिए भी ये फुल फॉर्म बाय मिस्टेक रह गई है। आप, आप अपनी क्या प्रॉब्लम होती है, आप अगले को जताने लग जाते हैं भी ये मिस्टेक आपसे रह गई है। कमेंट हाईलाइट भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं किसी का कमेंट रिमूव नहीं करता। ठीक है, इसमें यानी कि आपका स्टेट फायर ट्रेनिंग सेंटर का आपका सर्टिफिकेट होना कंपलसरी है। ठीक है, छः महीने का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और साथ में आपका heavy motor vehicle driving licence भी होना जरूर जरूरी है। हाँ, लर्नर लाइसेंस नहीं चलेगा, ये जरूर ध्यान दीजिए। और एक साल का इंडस्ट्री में फायर फाइटिंग का आपका एक्सपीरियंस होना भी कंपलसरी है। इसमें एस सी एस टी के लिए चौंतीस साल एज, ओ बी सी के लिए बत्तीस साल एज मांगी हुई है। अगर एक्स, एक्स सर्विसमैन हो तो पाँच साल अलग से आपको रिलैक्सेशन मिलने वाली है। टोटल में पोस्टें आपको देखने को मिल जाएंगी जी, एक सौ सैंतीस पोस्टें टोटल में आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है जी, और सारी का सारा आ, पोस्टें बढ़ भी सकती हैं, कम भी हो सकती है। एक और चीज़ जो कि आपको कई बार आ, समझ नहीं आती, ये शॉर्ट फॉर्म्स, जो कि शॉर्ट फॉर्म्स आपको फॉर्म में इसमें देखने को मिल जाएंगी, वो भी आप रीड आउट कर सकते हो, नोट डाउन कर सकते हो। रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं, वो आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। ठीक है, सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो मेन मेन थी वो आपके साथ शेयर कर चुके हैं। और सात सौ रुपये आपकी फ़ीस रहने वाली है, जो कि आपको मैं बता चुका हूँ। और यानी कि general OBC economic weaker section की फ़ीस सात सौ रुपये लगेगी, जो नॉन रिफंडेबल होगी। और आपकी सारी की सारी फ़ीस ऑनलाइन मोड में होगी। S C S T P W D की कोई भी फीस नहीं रहने वाली। ठीक है, पे स्केल की बात कर लेते हैं तो सिलेक्शन के पूरे पे स्केल के बारे में मैं आपको प्रॉपर वे में बता चुका हूँ। <clears throat> उसके बाद सिलेक्शन मोड की बात कर लेते हैं तो जो worker category of operator chemical training के लिए और जूनियर फायरमैन के लिए ऑनलाइन टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट होगा आपका। ठीक है जी, ऑनलाइन टेस्ट होगा, वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और उसका भी पहले आपको एडमिट कार्ड प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ये भी बाई लैंग्वेज में आपका रहने वाला है। ठीक है, कहाँ पे होगा ये आपका आ, मराठी रा, राजभाषा आपकी आनी ज़रूरी है, जो कि ऑनलाइन टेस्ट आपको मुंबई में देखने को ये मिल जाएगा। ये सारी इंफॉर्मेशन आप अपने अप्लाई करने से पहले भी रीड आउट नोट डाउन कर सकते हो, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन ज़रूर देखिएगा। इसमें जो जो कैंडिडेट वन रेशो टू के रेशो में, यानी कि एक पोस्ट के लिए दो कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, जो कि एग्जाम के लिए बुलाए जाएंगे। ठीक है जी, और उसके बाद जो आपका बाद में इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बेस पर आपके स्किल टेस्ट के बेस पर ही आपको फाइनल किया जाएगा, जो कि फिजिकल रहने वाला है। जूनियर फायरमैन का, वो फिजिकल के बारे में आप ये देख सकते हो इंफॉर्मेशन। ठीक है जी, रनिंग, हाउस रनिंग, ड्रिलिंग और आपकी ड्राइविंग टेस्ट और physical junior fireman grade women के लिए, ये वुमेन के लिए अलग अलग है। फिजिकल स्टैंडर्ड देख सकते हो, हाइट है एक सौ बहत्तर सेंटीमीटर, एक सौ बासठ वुमेन के लिए हाइट मांगी हुई है, पचास किलो वेट का वेट आपका मांगा हुआ है। और विजन विजन पैरामीटर भी इन्होंने बताया हुआ है। ठीक है जी फाइनली बात करते हैं तो ऑनलाइन टेस्ट के सौ परसेंट और ट्रेड टेस्ट के आपके अलग अलग अनसुटेबल है, वो आपके अलग से बेसिस रहेंगे। ठीक है जी, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दी है। फिर भी कोई इन्फॉर्मेशन रह जाए प्लीज़ मैं यही कहूँगा भी कोई भी गलत बोलने से पहले वो जो इन्फॉर्मेशन छूट जाती है वो इन्फॉर्मेशन हाईलाइट करके ज़रूर डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हो, कमेंट में डाल सकते हो। ठीक है, मिस्टेक करने से, मिस्टेक ढूंढने से अच्छा ज़्यादा से ज़्यादा आप उस मिस्टेक को, क्वेरी को क्लियर कीजिए और हाई कमेंट को हाईलाइट ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, कोई भी मिस्टेक रह जाती है भाई, हम कोई कोशिश इतनी छोड़ते नहीं है भी आपकी कोई मिस्टेक आपसे छूट पाए। ठीक है, ये इंफॉर्मेशन। हाँ, ये आपको अप्लाई पूरे का पूरा हेल्प डेस्क मिल गया एक, कैसे आपने अप्लाई करना है उसके बारे में पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपको प्रोफॉर्मे की अप्लाई करने की प्रॉपर वे में इंफॉर्मेशन मिल गई है। ठीक है, और उम्मीद करते हैं ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत बढ़िया रही है, जो कि राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर यूनिवर्सिटी के लिमिटेड की तरफ से ये 14 मार्च से कल से अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं सुबह आठ बजे से, और 28 मार्च तक आप अप्लाई कर पाओगे। अप्लाई करने का लिंक, एडवर्टाइज का लिंक और पूरी डिटेल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया गया है। ठीक है जी, अगर इसी तरह की और भी बिग अपडेट पाना चाहते हो, हमारे चैनल पर नए हो तो कृपा करके चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर इस चैनल पर पहले से जुड़े हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए। वीडियो शेयर करने से, से किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो ऐसी हम कामना करते हैं। Thank you very much.